मैं किसी व्यक्ति से बात कर रहा था जो इंटरनेट के बारे में किसी तरह का एक्सपर्ट है। मैंने पूछा, क्या चल रहा है? क्योंकि मैं सिर्फ़ कुछ न्यूज़ और हमारे अपने काम को देखने के अलावा और कुछ नहीं देख पाता। मुझे ब्राउज करके कुछ और देखने का मौका नहीं मिलता। तो मैंने पूछा कि लोग क्या सर्च करते हैं, क्या देखते हैं? और उसने ऐसे कहा जैसे बिल्कुल सच हो। उसने कहा, सद्गुरु, सत्तर प्रतिशत सिर्फ़ pornography है। सत्तर प्रतिशत। इंटरनेट ट्रैफिक pornography का है। मुझे नहीं पता कि ये प्रतिशत कितनी सही है, पर अगर ये इसके आसपास भी है तो हमें क्या हो गया है? इतना शक्तिशाली माध्यम जिससे हम पूरी दुनिया से बात कर सकते हैं, क्या हमारे पास इससे बेहतर कहने के लिए कुछ भी नहीं है? मैं नैतिकता की बात नहीं कर रहा कि ये गलत है, वो गलत है। मैं ये कह रहा हूँ कि मानवता के इतिहास में पहली बार हमारे पास ये काबिलियत है कि हम एक ही बार में पूरी दुनिया से कुछ कह सकते हैं। पहले ऐसा सोचना भी असंभव था, है ना? आपने इसे हल्के में लिया हुआ है, आपके ये सब इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप और ट्विटर और ईमेल, इसे हल्के में मत लीजिए। ऐसा पहली बार हुआ है कि हम इस धरती के हर इंसान से बात कर सकते हैं। क्या यह ज़रूरी नहीं है कि हम सबसे बड़ी संभावनाएँ उन तक पहुंचाएँ? हुँ? देखिए, आज इस दुनिया की सबसे बड़ी तीन इंडस्ट्रीज़ हैं। पहले नंबर पर है हथियार और युद्ध का सामान। दूसरे नंबर पर शराब और तंबाकू साथ मिलाकर। नंबर तीन है दवाइयाँ। ये हमारे बारे में सब कुछ बताता है कि हम किस तरह के लोग हैं, है ना? और इंटरनेट पर pornography. एक पीढ़ी के तौर पर हमें यह मौका नहीं गंवाना चाहिए। हमें इन सेक्स के लिए बावले और बच्चे बेचने वाले लोगों को दुनिया पर हावी नहीं होने देना चाहिए। हम कैसे इजाज़त दे सकते हैं कि बच्चों को गंदे कामों के लिए बेचने वाले लोगों को इस प्लेनेट पर हावी होने दें? बताइए, हमने उन्हें यह करने दिया है। हमें उनसे लड़ने की ज़रूरत नहीं है। सभी को लगता है कि हमें लड़ना होगा।
Fight. No, we have to overwhelm them with positive things.
नहीं, हमें बस पॉजिटिव चीज़ों की बाढ़ लानी होगी।